Rajasthan की राजनीति में इतना सब कुछ एक साथ चल रहा है जिससे लोकसभा चुनाव में कैसा पड़ने वाला है पार्टियों पर असर। एक तरफ किरोड़ी नाराज चल रहे हैं, दूसरी तरफ sachin pilot को उनकी पार्टी अब तवज्जो दे रही है, सम्मान दे रही है। वहीं तीसरी तरफ जो तीसरा मोर्चा है वो भी अपनी जद्दोजहद में लगा हुआ है कि किससे गठबंधन करना है, किससे नहीं करना है। और ये सारे जो समीकरण है वो किस तरह से लोकसभा में होने वाले चुनावों पर असर डालेंगे, इस मुद्दे पर करने वाले हैं आज हम चर्चा। चर्चा करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं हमारे editor in chief Varun Bhansali ji. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं ये जानना चाहूँगी कि एक तरफ तो किरोड़ी नाराज़ चल रहे हैं, दूसरी तरफ अगर हम कांग्रेस की तरफ देखें तो वहाँ पर sachin pilot को अब वो तवज्जो मिलनी शुरू हुई है जो पहले ही शायद मिल जानी चाहिए थी। तो आपको क्या लगता है कि इन सब का, अ, लोकसभा चुनाव पर किस तरह से जो पार्टियां समीकरण बना रही हैं उन पर असर पड़ेगा?
देखिए, समझने वाली बात यह है कि नाराज किरोड़ी, सम्मानित सचिन और बड़बोले डोटासरा और कहीं ना कहीं हनुमान बेनीवाल का जो फैक्टर है, ये चारों फैक्टर्स लोकप्रियता के अंदर एक इबारत खींच रहे हैं rajasthan में और चारों फैक्टर काफ़ी इम्पैक्ट करेंगे। हालांकि इन सब इम्पैक्टफुल फैक्टर्स से ज़्यादा इम्पैक्टफुल फैक्टर प्रधानमंत्री मोदी का रहने वाला है, क्योंकि ये जो चुनाव होगा लोकसभा का वो देश का शीर्ष चुनने का चुनाव होगा। लेकिन rajasthan के अंदर ये सारे समीकरण किस तरह से काम करेंगे, इस पर चर्चा होनी बेहद ज़रूरी है। Kirodi Lal meena वो फैक्टर हैं जो बीजेपी को rajasthan में लेकर आए हैं, जिनकी वजह से बीजेपी rajasthan में आई है। इसके दो मुख्य कारण हैं। पहला कारण ये है कि विपक्ष में रहते हुए बीजेपी ने अगर कोई शख्स है जिसने सबसे ज़्यादा कांग्रेस के खिलाफ मुद्दे उठाए, इन्वेस्टिगेशन किया, ईडी के पास सबूत पहुंचाए, तो वो Kirodi Lal meena है, इसमें कोई शक नहीं है। एक सरकार उस वजह से आई है। दूसरी, जो ईस्टर्न बेल्ट में, चाहे वो जो sachin pilot को तवज्जो ना देने के कारण गुर्जर समाज हो, चाहे कांग्रेस के जो पिछड़े नेता हैं उनके साथ भेदभाव होने के कारण मीणा समाज हो, ये तमाम सारे समाजों को अपनी तरफ खींचकर ईस्टर्न पूरा rajasthan आ, देने को बीजेपी को बहुत बड़ी भूमिका Kirodi Lal meena ने निभाई है और इस भूमिका पे एतराज़ नहीं किया जा सकता। लेकिन ये सारा काम जो उन्होंने किया उसके फलस्वरूप बीजेपी ने जो उनको सम्मान दिया वो सम्मान बेहद कम है, जिससे पहले तो Kirodi Lal meena नाराज़ नहीं लगे थे, लेकिन उनके समर्थक नाराज़ थे। लेकिन फिर जिस तरह से उन्हें जो मंत्रालय दिए गए वो भी आधे अधूरे दिए गए, उसको लेकर वो भी अब काफ़ी नाराज़ नज़र आ रहे हैं। और उसके बाद जो उन्होंने वादे किए थे कि इन इन मुद्दों पे कार्रवाई होनी चाहिए, वो कार्रवाइयाँ नहीं हुई, इस पर भी वो काफ़ी नाराज़ नज़र आ रहे हैं। तो वो फैक्टर जो आपको जिता के लाया था वो ही नाराज़ हो गए। वो फैक्टर जो वसुंधरा राजे के बाद वो वसुंधरा राजे के चैप्टर के ख़त्म होने के बाद आज बीजेपी में सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है, वो आपसे नाराज़ हो गए, तो कहीं ना कहीं इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। आप देखिए सोशल मीडिया में उनके समर्थक बहुत बड़ी तादाद में ये लिख रहे हैं कि लोकसभा में बीजेपी को इसका जवाब देना पड़ेगा और कहीं ना कहीं Kirodi Lal Meena के असम्मान का जवाब देना पड़ेगा।
मैं आपसे ये भी जानना चाहती हूँ कि जिस तरह से आप सोशल मीडिया देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, तो वहाँ पर डोटासरा और sachin pilot की जोड़ी को भी अब लोग बाग देख रहे हैं कांग्रेस में, और कहीं ना कहीं गहलोत खेमा अब कमज़ोर नज़र आ रहा है। दूसरी तरफ देखें तो युवाओं की लाइन सी लग गई है। sachin pilot आए दिन किसी ना किसी युवा नेता को, जो काफ़ी तरह उन्हीं की तरह फॉलोअर भी हैं उनके और तेज़ तर्रार नेता भी हैं, उनको पार्टी से जोड़ रहे हैं। तो इन सबको देखते हुए कांग्रेस के लिए कोई समीकरण लोकसभा के लिए कौन से बन रहे हैं?
देखिए, कांग्रेस के लिए जो दो समीकरण बनते हैं वो दोनों ही कांग्रेस के पक्ष में जाते हुए नजर आ रहे हैं। जिस तरह से कांग्रेस ने मुंह की खाई इस इलेक्शन में, उसके बाद एक बात बेहद साफ हो गई है कि कांग्रेस के अंदर अब वो चीज़ आ गई है कि क्यों हम इलेक्शन में हारे थे और कैसे उस चीज़ को सुधारना है, और वो काम कहीं ना कहीं अब दो लोगों के भरोसे कांग्रेस ने छोड़ा है, एक गोविंद सिंह डोटासरा और एक sachin pilot, जो फ्रंट फुट पे आके बैटिंग कर रहे हैं। राहुल गांधी की अच्छी नीति एक रही कांग्रेस के अंदर कि उन्होंने आखिरकार sachin pilot को राष्ट्रीय लेवल पर ही सही पर जो सम्मान दिया वो काफ़ी बड़ा सम्मान है। उन्हें जनरल सबसे कम से उम्र का जनरल सेक्रेटरी बनाया, प्रभारी बनाया, काफ़ी सम्मान दिया। वो सम्मान और डोटासरा को दूसरी तरफ सम्मान देने की वजह से ये हुआ कि बीजेपी जाट समाज को उतना सम्मान नहीं दे पाई जितना कांग्रेस ने दे दिया। अब ये दोनों मिलकर अपने अपने तरह से कांग्रेस को बढ़ा रहे हैं और जिससे काफ़ी फ़ायदा हो रहा है कांग्रेस को। एक तरफ सचिन के सिपाही लोकसभा में आगे आने को तैयार हैं और सचिन उनके लिए पूरी तरह से फ्रंट फुट पे बैटिंग करने को तैयार है, तो वहीं दूसरी तरफ डोटासरा, गोविंद सिंह डोटासरा कांग्रेस को लेकर इतनी ज़बरदस्त तरीके से विधानसभा में प्रदर्शन कर रहे हैं जिससे साफ है विधानसभा में चाहे सत्तर का नंबर हो कांग्रेस के पास या कितना भी नंबर हो, डोटासरा की बात गुंजायमान होती है। वो तब भी होती थी जब बाईस की विधानसभा थी, क्योंकि कहीं ना कहीं बीजेपी के नौसिखिए तमाम सारे नेता वो उस तरह से मुद्दा नहीं उठा पाते जिस तरह से डोटासरा उठा रहे। तो कांग्रेस फ्रंट फुट पे बैटिंग कर रही है और अगर ये फ्रंट फुट पे बैटिंग करने की वजह से पच्चीस में से पच्चीस जो पिछली दो बार से आ रही थी सीटें वो कम हो जाती है बीजेपी की, चाहे वो दो चार भी कम हो जाए तो भी ये बहुत बड़ी हार होगी बीजेपी के लिए।
जी, और कहीं ना कहीं डोटासरा के साथ साथ sachin pilot आकर जो ये बैटिंग कर रहे हैं फ्रंट फुट की, इसके साथ साथ जातिगत समीकरणों को भी आप देखेंगे तो वो भी कांग्रेस की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं।
देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि sachin pilot के साथ सारा समाज है, चाहे वो जाट समाज, गुर्जर समाज, सारे समाज है और सारे समाज के युवा हैं। तो उससे फ़र्क ये पड़ रहा है कि sachin pilot की युवा टीम, चाहे आप जयपुर ग्रामीण से लेकर नागौर से लेकर सब क्षेत्रों में देख लीजिए, बहुत सक्रिय है। मुकेश भाकर हो, अनिल चोपड़ा हो या जो भी हो, सब बहुत सक्रिय हैं और sachin pilot उनकी तरफ से पूरी बैटिंग कर रहे हैं। वो भले ही छत्तीसगढ़ के प्रभारी हों, भले ही कांग्रेस के राष्ट्रीय जनरल सेक्रेटरी हों, लेकिन rajasthan में पूरे दौरे हो रहे हैं, पूरी बातचीत हो रही है, पूरे सक्रिय दिखाई दे रहे हैं और इस वजह से उनकी टीम को तवज्जो मिलेगी, युवा को तवज्जो मिलेगी। अभी ऐसा लग रहा है क्योंकि कहीं ना कहीं जो हमने देखा अभी कांग्रेस के जो मुख्यमंत्री बने आ, साउथ के अंदर, तेलंगाना के, वो भी बेहद युवा हैं। तो कांग्रेस अब युवाओं की तरफ शिफ्ट हो रही है और इससे लगता है कि अब काफ़ी कुछ बदलने वाला है।
जी, सही कहा आपने। और ये जो सारे समीकरण हैं वो बीजेपी के लिए जहां पर चिंता का विषय है, वहीं कांग्रेस के लिए खुशखबरी भी है। और लोकसभा चुनाव को देखते हुए जिस तरह से आपने बताया कि मिशन 25 में से दो चार सीटें भी अगर कांग्रेस कम करके जीत हासिल कर सकती है, तो बीजेपी को अभी इस समय संभल जाना चाहिए। अगर उन्हें हैट्रिक लगानी है मिशन 25 की, तो ये जो जितने भी कमज़ोर कड़ियाँ आपने गिनाई हैं अभी, इन कड़ियों पर बीजेपी को काम करना होगा। और जिस तरह से कांग्रेस अपना मजबूत कर रही है समीकरण युवाओं के साथ, जातियों के साथ, उस तरह से कांग्रेस भी आ, कोई दो राय नहीं है कि लोकसभा में और भी अच्छा प्रदर्शन कर कर आए और आगे आने वाले चुनावों में आ, हो सकता है कि बीजेपी और कांग्रेस में से कांग्रेस आगे निकल जाए। ये तो थी हमारी राय, आपकी क्या है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। कैसा लगा वीडियो ये भी ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिएगा। और ऐसे ही और वीडियोज़ के लिए देखते रहिए rajasthan samvad. नमस्कार।
तो अगर आप भी इंट्राडे ट्रेडिंग के शिखर पर पहुंचना चाहते हैं तो शुरुआत करें सही गाइडेंस के साथ, और इसके लिए ऑप्शन ट्रेडिंग सिग्नल आपका साथी बन सकता है। So don't hesitate, join option trading signal Telegram channel now, जिसकी जानकारी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में शो हो जाएगी।